हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। चलिए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे history of Indian Railway और आज का जो भी क्वेश्चन है यह आपको टेस्ट के रूप में लगाना है और आपको बताना भी है कमेंट बॉक्स में कि इसमें से आपको कितना मार्क्स आया, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए पहला क्वेश्चन है कि which was the first railway zone, मतलब कौन सा पहला रेलवे जोन था, ये आपको बताना है। आपको आंसर पता चल गया, चलिए अब मैं बताता हूँ, ठीक है। पहले आपको खुद से आंसर लगा लेना, उसके बाद मेरा आंसर देखना है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि सदर्न रेलवे, दक्षिण जो रेलवे जोन था ये भारत का पहला रेलवे जोन था, ठीक है। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। देखिए आपका दूसरा क्वेश्चन ये है कि in which year railway was started in India, तो मतलब भारत में कब रेलवे स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है, मैं इसमें कुछ आसान क्वेश्चन लिया हूँ, कुछ हार्ड क्वेश्चन भी लिया हूँ, क्योंकि आपको पता है एग्जाम में भी कुछ आसान क्वेश्चन होता है और कुछ हार्ड होता है, न तो सभी हार्ड होता है और न ही सब आसान होता है, समझ गए बातों को। तो चलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, यानी कि अठारह सौ तिरपन, सोलह अप्रैल अप्रैल अठारह सौ तिरपन, आपको डेट के साथ इसको याद रखना है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका तीन नंबर क्वेश्चन है, देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है Indian Railway has decided to offer 50% travel occasion for the youth participation under which programme. मतलब कह रहा है कि इंडियन रेलवे जो है वो क्या डिसाइड किया है कि अगर कोई यूथ पार्टिसिपेशन करता है, एक राज्य से दूसरे राज्य में जाता है या कोई नेशनल लेवल पे फंक्शन होता है तो ट्रेवल करता है, तो उसमें क्या करेगा, भारतीय रेलवे ने 50% उनको किराया में छूट देगा। तो ये कौन से प्रोग्राम के अंतर्गत किया गया है, तो ये किया गया ऑप्शन नंबर एक, यानी कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के प्रोग्राम के अंदर किया गया। समझ गए बातों को। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है चार नंबर, ठीक है। चार नंबर क्वेश्चन है कि newly established railway zone east coast railway, मतलब जो ईस्ट कोस्ट रेलवे है इसका आपसे क्या पूछा जा रहा है, तो हेड क्वार्टर पूछा जा रहा है कहाँ है, ठीक है। तो आपको आंसर पता चल गया। चलिए अब मैं बताता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, भुवनेश्वर हो जाएगा। पहले आपको खुद का आंसर लगा लेना है, उसके बाद मेरा देखना है, ठीक है, बात समझ गए ना। चलिए देखते आगे। आगे आपका पाँच नंबर क्वेश्चन है। देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन क्या है कि how much amount is allocated to Indian Railway in budget 2021। 2021 के बजट में इंडियन रेलवे के लिए कितना अमाउंट एलोकेट किया गया, मतलब आवंटित किया गया है राशि, समझ गए बातों को। तो ये आपको आंसर पता चल गया। चलिए अब मैं बताता हूँ कितना होगा कि एक लाख दस हज़ार पचपन करोड़ इतना राशि को मतलब क्या किया गया, एलोकेट किया गया इंडियन रेलवे के लिए। तो ये आपको, ये पूरा आपको ध्यान रखना है, कभी तो आपको ऐसे वन पॉइंट वन भी डायरेक्ट लिख करके देगा, ठीक है, लाख करोड़, लेकिन कभी कभी आपको पूरा भी देगा, ठीक है। तो आपको ये पूरा याद रखना है, अगर ये पूरा याद रखिएगा तो ये आपको अपने आप हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर क्या है। देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि which is the longest train, मतलब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इंग्लिश में टाइपिंग मिस्टेक है, इसको आप सुधार लीजिएगा। यहाँ हिंदी में देखिए कि भारत में सबसे लंबा सफ़र तय करने वाली ट्रेन कौन सा है, तो सबसे लंबा सफ़र तय करने वाली ट्रेन आपको पता ही कौन, विवेक एक्सप्रेस है। कहाँ से कहाँ चलता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और कितना किलोमीटर, ये मैं कई बार आपको पढ़ा चुका हूँ, तो आपको कमेंट बॉक्स में क्या बताना है कि ये कहाँ से विवेक एक्सप्रेस कहाँ से स्टार्ट होता है। मैं थोड़ा इंडिकेशन आपको देता हूँ, ऐसे है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है, और यहाँ तक आता है, ठीक है, और कितना किलोमीटर है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना ही बताना है, ठीक है। और मैं तो ये भी बता चुका आपको कि कितने राज्य से गुजरता है, लेकिन यहाँ नहीं, मैं नहीं बताऊँगा आपको, या कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे सात नंबर क्वेश्चन क्या है। सात नंबर क्वेश्चन है कि रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ पे है, मतलब रेलवे स्टाफ कॉलेज जो कहाँ पे है अभी, तो ठीक है बड़ोदरा, और कहाँ ये पड़ता है तो गुजरात में पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे है रेलवे स्टाफ कॉलेज। और आज आपको बताना है कि आप कितना मार्क्स लेकर के आए, क्योंकि आज का क्वेश्चन जितना भी है वो सब मैं कहीं ना कहीं आपको पढ़ा चुका हूँ। आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, where is the headquarter of North East Railway situated, तो मतलब नॉर्थ ईस्ट रेलवे का हेड क्वार्टर कहाँ है। आपको अगर पता होगा तो पिछले बार एक से दो क्वेश्चन हेड क्वार्टर से पूछा गया था, तो इसीलिए मैं हेड क्वार्टर का भी क्वेश्चन कंसीडर कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, गोरखपुर हो जाएगा। नॉर्थ ईस्टर्न का जो हेड क्वार्टर है कहाँ है, तो गोरखपुर है। समझ गए बात बातों को, ये कहाँ पड़ता है गोरखपुर, तो यूपी में पड़ता है, समझ गए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नौ नंबर क्वेश्चन। देखिए क्या कर रहा है कि निम्न में से किस पर भारत का सबसे लंबा रेल पुल है, ठीक है, रेल पुल स्थित है किस नदी पे, यहाँ पे कहने का मतलब किस पर है, मतलब क्या नदी पे, यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया है तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको चलना है ना, तो किस नदी पे, आपको आंसर पता चल गया। चलिए तो हम बताते हैं अब इसका आंसर होता है क्या, ऑप्शन सी हो जाएगा, ब्रह्मपुत्रा नदी पे। एक चीज़ आपको बताना है यहाँ पे, और एक क्वेश्चन मैं पीछे पीछे हूँ, आज मैं तीन चार क्वेश्चन आपसे पूछूंगा। एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताना है, ब्रह्मपुत्रा नदी पे तो है, बात सही है। अब इस पुल का नाम क्या बताना है आपको, नेम और लेंथ, लेंथ इसलिए मैं पूछ रहा हूँ क्योंकि मैं कम से कम आपको पूरे जितना history of Indian Railway पढ़ाया हूँ उसमें दस बार ये पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। देखता हूँ कितने लोगों को याद है। पुल का नाम बताना है और क्या, तो इसका लेंथ बताना है कितना है, समझ गए बातों को। चलिए आगे देखते हैं। आगे आया है आपका दस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन क्या है कि in which city are headquarter of three zones of Indian Railway, मतलब कौन से सिटी में तीन गो इंडियन रेलवे का जोन है, समझ गए बातों को, आपको आंसर पता चल गया। चलिए अब मैं बताता हूँ, इसका ऑप्शन हो जाएगा कौन, तो ऑप्शन डी हो जाएगा कोलकाता, वेस्ट बंगाल। यहाँ पे तीन गो रेलवे का मतलब जोन का यहाँ पे हेड क्वार्टर है कोलकाता में, समझ गए बातों को। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि टोटल यानी कि total how many railway station India, तो मतलब कितना है रेलवे स्टेशन। तो देखिए आपको अगर तिहत्तर सौ उनचास दे तो ठीक है, अगर नहीं भी दे तो आपको अप्रॉक्स में जो भी चौहत्तर सौ के भी आसपास देगा ना, ये भी ले लेना है। क्यों? क्योंकि आप देखिएगा बहुत सारे बुकों में तो इसको अपडेट कर करके लिखा जा रहा है और इसे थोड़ा बढ़ा के लिखा जा रहा है, तो अगर ये नहीं है इसके आसपास है तो वो भी आपको ले लेना है, समझ गए बात को। अगर ये नहीं रहेगा तब चौहत्तर सौ के आसपास होगा, उसको भी ले लेना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका क्वेश्चन नंबर बारह है। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह क्या कर रहा है, कह रहा है निम्न यानी कि निम्न में से कौन सी पहली समय सारणी डिजाइन करने के लिए जाना जाता है, मतलब सबसे पहले रेलवे का जो समय सारणी है, टाइम टेबल, ये किसके द्वारा डिजाइन किया गया, ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आपको आंसर पता चल गया।
चलिए अब मैं बताता हूँ, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। कौन? तो जॉर्ज ब्रेडशो। मतलब इसके द्वारा क्या, तो सबसे पहले इंडियन रेलवे का टाइम टेबल का डिजाइन किया गया। जैसे कि अभी आपको पता चलता है ना कि ये ट्रेन इतने बजे आने वाला है, ये इतने बजे, तो टाइम टेबल का जो डिजाइन किया गया था ये इंडियन रेलवे में सबसे पहले जॉर्ज ब्रेडशो के द्वारा किया गया था, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। आगे आपका तेरह नंबर क्वेश्चन है। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है, कह रहा है which is the यानी कि longest railway junction in India, largest, sorry longest नहीं, यहाँ पे लार्जेस्ट। देखिए इस दोनों में अंतर है, लॉन्गेस्ट का मतलब होता है लंबा, ठीक है, लार्जेस्ट का मतलब बड़ा, यहाँ पे बड़ा पूछा जा रहा है, तो इन बातों को ध्यान रखिएगा, काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज करते हैं। तो आपको इसमें आंसर क्या लगाना है, तो मथुरा है, ठीक है। आप नेट पे सर्च करते तो कुछ और भी आता है, तो आपको ये ध्यान रखना है मथुरा है अभी के लिए, ठीक है। मतलब जैसे कि अलग अलग साइट ना अलग अलग चीज़ों को दे देता है, और ये मैं सर्च करके सब कुछ लिखा हूँ, तो ये मथुरा आपको याद रखना है। अगर और कोई है तो आप हमें लिंक के साथ भेजिएगा कमेंट बॉक्स में, ऐसे नहीं कि डायरेक्ट कमेंट कर दिया कि सर ये है, तब मैं आपको कंपेयर करके बताऊंगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है आपका चौदह नंबर क्वेश्चन। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि which of the following is the east most division of Indian Railway, मतलब सबसे पूर्वी में कौन सा भारत का इंडियन रेलवे का डिवीजन है, सबसे पूर्व में। मतलब जैसे कि मान लीजिए कि मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए मैं ये कोई मैप नहीं बना रहा हूँ, मतलब ऐसे ही बता रहा हूँ आपको, इधर तो मेरा पेन भी नहीं चलता, मैं ऐसे बता रहा हूँ। देखिए जैसे कि मान लीजिए कि ये हो गया, तो सबसे पूर्वी में मतलब सबसे यहाँ पे जो है कौन सा रेलवे डिवीजन है, समझ गए बातों को। तो ये हो जाएगा कौन सा आपका, तो तिनसुकिया हो जाएगा। ये कहाँ पड़ता है, तो असम में पड़ता है, समझ गए बातों को। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि on which river is the world highest railway bridge being constructed in Kashmir. तो मतलब कौन से रिवर पे सबसे ऊंचा वर्ल्ड का जो मतलब हाईएस्ट सबसे ऊंचा ब्रिज बन रहा है रेलवे के लिए, तो कौन से रिवर पे, तो चेनाब रिवर पे। जब हम आपको थ्योरी पढ़ा रहे थे तो हम ये बताए थे कि चेनाब रिवर पे बन रहा है, उसका ऊंचाई कितना है, इसका कंस्ट्रक्शन किस टाइप का ब्रिज है, मतलब ये आर्क ब्रिज है, कौन से किस मटेरियल से बन रहा है, ये सब कुछ हम आपको बताए। तो इसीलिए हम आपको क्या बोलते हैं कि सभी वीडियो देखते रहिए ताकि आपको कहीं भी कोई क्वेश्चन मिस ना हो, समझ गए बातों को। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका सोलह नंबर क्वेश्चन है। देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि Gorakhpur which has the highest longest longest platform in the world located in which state, ठीक है। तो देखिए ये इजी क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी इजी क्वेश्चन को भी पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो कौन से स्टेट में पड़ता है गोरखपुर, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो यूपी में पड़ता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका सत्रह नंबर क्वेश्चन है। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए कह रहा है at which station all three gauge, मतलब कौन सा ऐसा स्टेशन है जहाँ पे तीनों गेज लोकेट करता है, कौन कौन, तो जैसे कि ब्रॉड गेज हो गया, ठीक है, मीटर गेज हो गया, नैरो गेज हो गया, तो ये सभी गेज अवेलेबल है कौन से रेलवे स्टेशन पे, तो ये हो जाएगा आपका सिलीगुड़ी रेलवे स्टेशन पे, मतलब ये तीनों के तीनों गेज अवेलेबल है, ठीक है, तीनों गेज का मतलब जो ट्रैक है वो अवेलेबल है। चलिए देखते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन। देखिए आपका अठारह नंबर क्वेश्चन क्या है, कह रहा है what is the width of broad gauge railway line, मतलब जो ब्रॉड गेज, मतलब जो ब्रॉड गेज होता है ना रेलवे लाइन का, इसके बीच का विड्थ कितना होता है। तो आप मीटर में तो याद करके रखे हुए हैं, तो मैं यहाँ पे आपसे किसमें पूछ रहा हूँ, तो फीट में पूछ रहा हूँ। आपको यहाँ पे बताना है कि फीट में इसका कितना होता है। समझ गए बातों को, तो आपको पता चल गया। चलिए मैं बताता हूँ, ऑप्शन बी हो जाएगा पाँच फीट छः इंच होता है इस दोनों के बीच का डिस्टेंस जो ब्रॉड गेज में होता है ये, ठीक है। चलिए तो आपको कौन कौन याद रखना है, तीनों याद रखना है, ब्रॉड में कितना होता है, मीटर में कितना होता है और नैरो में कितना होता है। समझ गए बातों को। चलिए देखते हैं आगे। आगे आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे मैच करने के लिए दिया गया है, तो मैं डायरेक्ट आपको दिखाता हूँ जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ पे और कौन से स्टेट में है। समझ गए बातों को। तो देखिए मतलब उसका नाम आपको बताना है और उसका स्टेट बताना है। तो यहाँ पहला क्या है कि यहाँ पे पूछ रहा है आपको चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स, ठीक है, ये कहाँ पे कौन से स्टेट में पड़ता है। उसके बाद क्या है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, ये कौन से स्टेट में पड़ता है। उसके बाद व्हील एंड एक्सल प्लांट, ये कौन से स्टेट में पड़ता है। उसके बाद रेल कोच फैक्ट्री, ये कौन से स्टेट में पड़ता है, ठीक है। आप चारों देख लिए। चलिए अब मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे जैसे कि इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा है तमिलनाडु, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी के लिए ए हो जाएगा, ठीक है। और ये चितरंजन कहाँ हो जाएगा, तो मैं नीचे दिखाता हूँ आपको, आपको खुद पहले जज करना है कि कौन होगा। तो देखिए चितरंजन लोकोमोटिव के लिए क्या हो जाएगा, वेस्ट बंगाल हो जाएगा। समझ गए बातों को। चलिए अब फिर से मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ एक बार। देखिए क्वेश्चन जैसे कि व्हील एंड एक्सल प्लांट है, इसके लिए क्या हो जाएगा, तो आपको पता चल रहा है ना, तो बेंगलुरु हो जाएगा इसका, कर्नाटका बेंगलुरु हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन चार हो जाएगा। अब चलिए दो एक बचा, जो दो बच गया ये पंजाब है, तो मतलब पंजाब में क्या है, तो आपको ये यानी कि रेल कोच फैक्ट्री जो है ये आपको इसके साथ मिला देना है। तो मिलान करने वाले क्वेश्चन में आपको हमेशा क्या ध्यान रखना है, यानी कि सबसे पहले आप उसको मिलाइए जो आपको आता है, बाद में जो नहीं भी आता है तो उस पर आपका दिमाग काम कर जाता है। समझ गए बातों को। चलिए आगे देखते हैं बीस नंबर क्वेश्चन क्या है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि which of the following station Victoria Terminal was known as, मतलब विक्टोरिया टर्मिनल के नाम से कौन से स्टेशन को जाना जाता है। तो अभी उसका नाम तो, इसका नाम तो विक्टोरिया टर्मिनल का चेंज हो गया, तो इस नाम से जाना जाता था पहले, ठीक है। तो ये छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है, इसको हम पहले विक्टोरिया टर्मिनल के नाम से जानते थे। समझ गए बातों को। चलिए देखते आगे। आगे आपका इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि the world most regularly operated old steam locomotive train Fairy Queen run between New Delhi and which station. कहला, कहने का मतलब यहाँ ये है कि दुनिया का सबसे पुराना अभी ऑपरेटेड है एक स्टीम लोकोमोटिव, ठीक है। इसका नाम है फेरी क्वीन, इसका नाम भी आपको याद रखना है, ठीक है। और ये कौन से स्टेशन के बीच में चलाया जाता है, तो ये दिल्ली, न्यू दिल्ली और तो राजस्थान के अरवल के बीच में, यानी कि अलवर, अलवर के बीच में ये चलाया जाता है। समझ गए बातों को। तो ऑप्शन बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है अच्छे से, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका बाईस नंबर। देखिए बाईस नंबर है कि who was the first railway minister of independent India, मतलब स्वतंत्र भारत का पहला जो है वो रेलवे मिनिस्टर कौन थे, रेलवे मंत्री कौन थे, तो ये आपको बताना है। समझ गए, ये हो जाएगा आपका जॉन मथाई हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। आगे आपका है तेईस नंबर क्वेश्चन। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन क्या है कि head quarter of Indian Railway is located, तो मतलब हेड क्वार्टर इंडियन रेलवे का कहाँ है, ये आपको पता चल गया आंसर। चलिए अब मैं बताता हूँ, इसका हो जाएगा आपको दिल्ली हो जाएगा, दिल्ली या न्यू दिल्ली जो रहेगा आपको लगा देना है तेईस आंसर, ठीक है। तेईस का ये हो जाएगा बी।
चलिए 24 का आंसर देखते हैं हम। 24 का आंसर क्या है देखिए, कह रहा है Shatabdi express train belong to which personality was launch in 1989 on the occasion of hundred anniversary. मतलब शताब्दी एक्सप्रेस को जो चलाया गया था ये कौन से हस्ती के सौवीं वर्षगांठ के अवसर पे चलाया गया था? उन्नीस सौ नवासी में चलाया गया था, ठीक है। तो ये शुरू किया गया था उन्नीस सौ नवासी में, ये भी आपको याद रखना है। और कौन से हस्ती के मतलब सौवीं वर्षगांठ पे चलाया गया था ये भी आपको याद रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। दोस्तों अब मैं एक बात आपको बता रहा हूँ, जितना मैं history of Indian Railway कराया हूँ ना, अगर जितना भी प्ले लिस्ट के अंदर अगर वो सभी आप देख लेते हैं तो आपका हिस्ट्री ऑफ इंडिया में जो 24 नंबर आना है ना, इसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स आप ला सकते हैं। एक बार आप देख के तो देखिए, आपको कोई भी टेस्ट उठा लीजिए, कहीं से कुछ भी उठा लीजिए, आपको सब बनेगा, ठीक है। तो देखिए अब इस क्वेश्चन के लिए जो एक ई नंबर ऑप्शन है ये क्या है, इसको आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, ठीक है। ये एग्जाम में तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन हम जो आपके लिए इतना मेहनत करते हैं इसके लिए रिजल्ट यहीं से आप हमें मिलना है, ठीक है। तो आप इसको भी ध्यान रखिएगा, जितना ध्यान आप पीछे वाले क्वेश्चन में रखे हैं उतना, उतना, उतना ध्यान आप इस ऑप्शन को भी रखिएगा, समझिए बातों को। तो आप सभी वीडियो को देखिए और अच्छे से देखिए, आपको एग्जाम में पक्का बहुत अच्छा मार्क्स आएगा और आपका सिलेक्शन भी होगा, ठीक है। तो thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।